कथित जमीन घोटाले में गिरफतार हुए जहारखंड के पूरु सीम हेमन सोरेन को ED की टीम ने आज कोट में पेश किया ED ने सोरेन की 10 दिन के रिमांड मांगी है करीद दो घंटे की सुनवाई के बाद कोट ने जहारकंड के पूरु सीम हेमन सोरेन को जुडिस्यल का स्टडी में पेश दिया इस मामले में ED द्वारा मांगे गया रिमांड पर अब कल सुनवाई होगी जमीन घोटाले में ED ने हमन सोरेन को कोट में पेश करके 10 दिन की रिमांड मांगी थी साथ ही हमन सोरेन ने अपनी गिराफ्तारी को हाई कोट में चुनवाई की अपील की थी कि आज इनको जुडिसल रिमांड में भेजा जा रहा है ED की रिमांड में नहीं दी गई है एक सीम के तरफ से कहा गया कि विदाउट एविडेंस इनको एडी ने एक इलीगली आरेस्ट किया है ये बाते अभी आई है जो सीम साहब के तरफ से अड़ोकेट लोग एपियर हो रहे हैं यही बाते आई हैं कि यह मैटर जो रिएलेटेट था घानु परत परषाद जो उनके द्वारा जो जमीन में मैनुपृलेशन की बात हुई थी उसी मैटर को लेकर एडी वालों ने इनको रीमांड खिया था इडी वालों ने रिमांड के लिए मांग किया गया तब पुस्ताच के लिए दस दिनों के लिए तो आपको बता दे बीती राद जार्खर में बरिज सियासी हल चल देखने को मिल कतित जमीन घोटाले में इडी से लंबी पुस्ताच के बाद हेमां सोरेन ने राजभवन जाकर गिरफतारी से पहले मुखमंत्री पत से इस्तिफा दे दिया